बच्चो इस अध्याय में हम पढ़ने वाले हैं आउकलज के अनुपरियोग पिछले कक्षा में आपने देखा था कि आउकलन किसी फलन का आउकलन किस प्रकार ग्याद करते हैं और फिर कठिन आउकलन को भी हमने देखा था तो इस अध्याय में हम पढ़ने वाले हैं कि राशियों में परिवर्तन की दर हम किस प्रकार ग्याद करते हैं और चैन रूल का उप्योग करके डी वाई बाई डी एकस का मान किस प्रकार ग्याद करते हैं जब वाई ट का फलन होगा और एकस भी ट का फलन होगा फिर अभिलंब का समीकरण जब वो किसी दिये गए बिंदू से हो करके जाता है। इन दोनों अलग-अलग इस्थीतियों में हम किसी दिये गए वक्र के इस पर सरेखा का समीकरण और किसी दिये गए वक्र के अभिलंब का समीकरण भी हम यहाँ पर ग्याद करेंगे। आउकलन का अनुप्रियोग, तुरूटियों और सन्निकटन मान को ग्याद करने के लिए करेंगे, इसके बाद हम यह देखेंगे कि किसी फलन का उच्छिष्ट और निम्निस्ट क्या होता है, और इसके बाद देखेंगे कि स्थाई उच्छिष्ट और इस्थाई निम्निस्ट किस प्रकार ग्याद करते हैं और फिर इन प्रश्णों को हम आगे सरल करेंगे आई यह सुरू करते हैं अपना अध्याय रासियों में परिवर्तन की दर माना y equal to f of x एक फलन है कुछ इस प्रकार इसका मतलब यह कि प्रतेक x के मान के लिए y का हमें अलग-अलग मान प्राप्त होगा अर्थात x जो है यह स्वतंतरचर है और y परतंतरचर है माना कि x में अल्प परिवर्तन डेल्टा x करने पर y के मान में डेल्टा y व्रिद्धी होती है तो इस प्रकार चर x के सापेक्ष y में परिवर्तन की दर यदि ग्याद करने का हाजाए तो यह होगा डेल्टा y व्रिद्धी पुना यदि x और y किसी तीसरे चर t के सापेक्ष परिवर्तित हो अर्थात x और y दोनों अलग-अलग t के फलन है तो dy by dx को हम ग्याद कर सकते हैं चैनरूल या स्रिंखला नियम का भी उपयोग करेंगे और हम लिखेंगे dy by dx equal to dy by dt upon dx by dt इस उतर के द्वारा एक चर में परिवर्तन की दर ग्याद की जा सकती है यदि दूसरे चर में भी परिवर्तन की दर हमें ग्याद हो तो प्रश्ण दिया गया है कि यदि एक घन की कोर 5 cm प्रती सेकंड की दर से बढ़ रही है तो घन का आयतन किस दर से बढ़ रहा है जब उसके कोर की लंबाई 8 cm है तो इस प्रश्ण को सरल करने के पहले आपको यह ज्याद होना चाहिए कि घन क्या होता है तो घन एक त्रिवीमी अबजेक्ट होता है जिसकी लंबाई चोड़ाई और उचाई बराबर होती है और घन का आयतन यह होगा लंबाई गुनित चोड़ाई गुनित उचाई माना की कोर की लंबाई ए है टी समय पर उसका आयतन वी है तो हम लिखेंगे V equal to A cube, मान लेते हैं कि सम्मिकरण 1 है, अब V का जो मान है या आयतन का जो मान है वो कोर की लंबाई पर निर्भर कर रहा है, अब आयतन में परिवर्तन की दर ग्याद करेंगे, तो V equal to A cube, V का मान इर पर निर्भर कर रहा है, D Y by D T, आयतन में परिवर्तन की दर होगी T के सापेक्ष, और D A by D T होगा, घन के कोर की लंबाई में परिवर्तन की दर समय T के सापेक्ष, D V by D T ग्याद करना हो, तो इसके लिए हम समिकरण 1 का ओकलन T के सापेक्ष करेंगे, तो हमको मिल जाएगा, D V by D T equal to 3 A square into D A by D T, अब प्रश्ण में दिया गया है कि परिवर्तन की दर ग्याद कीजिए, जब कोर की लंबाई 8 cm है, तो इसका मतलब यह कि A equal to हम 8 पुट कर देंगे, और प्रश्ण में दिया गया है कि घन के कोर की लंबाई 5 cm प्रती सेकंड की दर से बढ़ रही है, गुणा 8 कवर्ग गुणा 5, इसको पूरा सरल करेंगे गुणा करके तो आपको मिल जाएगा 960 घन सेंटी मीटर प्रती सेकंड, यह आइतन में परिवर्तन की दर है T के सापेक्ज, और यही हमें ग्याद करने के लिए कहा गया है, तो प्रश्ण दिया गया है कि यदि वृत्त की त्रिज्या 3 cm प्रती सेकंड की दर से बढ़ रही है, जब वृत्त की त्रिज्या 10 cm है, तब किस दर से वृत्त का छेतर फल बढ़ रहा है, यह हमें ग्याद करना है, तो पहली बात यह कि आपको जो रासी दी गई है, वृत्त की त्रिज्या और वृत्त का छेतर फल, इसमें जो संबंद प्रदर्शित करने वाला सूत्र है, वह ग्याद होना चाहिए, तो इसको हम लिखेंगे कि माना कि वृत्त की त्रिज्या आर है, यदि टी समय पर, यदि T समय पर उसका छेत्रफल A हो तो इसका लिखेंगे A इक्वल टू पाई आर स्कोर ये वरित्त के छेत्रफल का सूत्र है अब समय T के साथ वरित्त की त्रिज्या में वरिध्धी हो रही है तो वरित्त की त्रिज्या में वरिध्धी की दर वरिध्धी की दर ये वरित्त की त्रिज्या में वरिध्धी की दर किसके साथ एक्ष? T के साथ एक्ष तो ये हो जाएगा DR by DT rate of change निकाल रहे हैं किसका? R का with respect to time T और ये दिया हुआ है 3 cm पर सेकंड अब हमें पूछा है जब वृत्य की 30-10 cm है तब किस दर से वृत्य का छेत्रफल बढ़ रहा है तो हम लिखेंगे कि समय T के साथ वृत्य के छेत्रफल में वृत्य की दर अर्थात हमें D A by D T गयाद करना है अब एक इस्थान पर हम Pi R square रख देते हैं तो मिल दाएगा D by D T और फिर ये Pi R square पाई तो constant है ये बहारा जाएगा तो ये Pi और फिर D by D T of R square इसको solve करेंगे तो ये Pi यहां से आपको मिल दाएगा 2R और फिर D R by D T तो 2 Pi R और फिर D R by D T D R by D T ये है 3 cm per second R की value at 10 cm ये हमें गयाद करना है तो ये 2 Pi R into 3 that is 6 Pi R अब हमें जो गयाद करना है वो है वृत्त के शेत्रफल में अभिष्ट वृत्धी की दर अर्थात D A by D T ये हमें मिल था 6 Pi R और ये कहां पर निकालनी है जब R equal to 10 है तो ये माना हम यहाँ पर रख देते हैं तो 6 Pi into 10 that is 60 Pi तो इस फ्रकार हम लिखेंगे कि अतह R equal to 10 cm पर वृत्त का शेत्रफल 60 Pi वर्ग सेंटीमीटर प्रती सेकेंड की दर से की दर से बढ़ रहा है इसमें अगला प्रस्ण दिया गया है एक गुबारे की तरिज्या 10 cm पर सेकेंड की दर से बढ़ रही है जब गुबारे की तरिज्या 15 cm है तब किस दर पर गुबारे का सतही 6 तरफल बढ़ रहा है तो इसका मतलब यह है कि गुबारा तो एक गोला की तरह हो गया है तो गोले का सतही 6 तरफल यह आपको ग्यात होना चाहिए तो हम पहले एक relation establish करेंगे है जो relation है सतही 6 तरफल और तरिज्या के बीच में उसे पहले हम लिखेंगे और फिर दिये गए रासियों का उप्योग करके अभिष्ट हल तक पहुँचेंगे तो पहले हम यह मान करके चलते हैं कि माना गुबारे की तरिज्या आ रहे यदि समय टी पर उसका सतही 6 तरफल ए हो तो ए इक्वल टू होता है 4 पाई आरे स्कूर यह गोले के सतह का छै त्रफल या फिर प्रिष्ट स्कूर्फल का सूत्र है अब समय टी के साथ गुबारे की त्रिज्या में व्रिद्धि की दर अब सथी व्रिद्धि की दर यह क्या होगा DR by DT गुबारे की त्रिज्यार DR और किसे सापेक्ष में T के सापेक्ष में और ये दिया हुआ है 10 cm पर सेकेंड ये रेट हमें दिया हुआ है तो समय के साथ गुबारे के छेत्रफल में बुरिद्धी की दर ये मिल दाएगा DA by DT गुबारे का छेत्रफल हमने A माना है और किसे सापेक्ष T के सापेक्ष तो ये हो जाएगा DA by DT अर्थाथ D by DT of 4 pi R square 4 pi constant है तो D by DT of R square इसको सॉल करेंगे तो मिल दाएगा 4 pi into 2R DR by DT इसको सॉल करेंगे तो ultimately हम मिल दाएगा 8 pi R into DR by DT DR by DT की value है 10 cm per second इसको इसमें रख देते हैं तो 8 pi R into 10 ये मिल दाएगा 80 pi R ये हमें मिल गया DA by DT अब हमें छेत्रफल में वृद्धी की दर निकालनी है छेत्रफल में वृद्धी की दर कब निकालनी है R equal to 15 पर जब गुबारी के तरिज्जा 15 cm है तब वृद्धी की दर निकालनी है अर्थात DA by DT at R equal to 15 यहाँ पर 15 रख देंगे 80 pi into 15 तो ये मिल दाएगा पंदरा ठेक 120 और ये 0 pi तो इस प्रकार हम यह लिख सकते हैं कि अतह जब गुबारे की तरिज्जा 15 cm है तब उसका क्षेत्रफल 1200 pi वर्ग cm पर सेकेंड की दर से बढ़ रहा है एक बरतन में पानी का आयतन वी गन cm तथा पानी की गहराई x cm है इसमें जो संबंद दिया गया है ये है v equal to 5 x square minus x cube upon 6 यदि बरतन में पानी 5 cm cube पर सेकेंड की दर से डाला जाता है तो गहराई में वृद्धी की दर ग्यात कीजिए जबकि x equal to 2 cm हो तो पहला आयतन सूतर जो दिया गया है v equal to 5 x square minus x cube upon 6 ये समी करन दिया गया है और बरतन में पानी डाला जा रहा है बरतन में डाले जाने वाले पानी की दर ये हमें दिया पानी की दर तो ये dv by dt हो जाएगा 5 cm पर सेकेंड अब बरतन में पानी की गहराई में वृद्धी की की दर ये हो जाएगा dx by dt तो हम dv by dt equal to लिख सकते हैं d by dt of this 5x square minus x cube upon 6 d by dt of this ये इसके equal होगा ये हो जाएगा 10x minus 3x square upon 6 into dx by dt dv by dt ये दिया गया है इसकी value हम put कर देते हैं 5 और यहां से आप solve करेंगे 10x minus x square upon 2 और हमें यही याद करना है dx by dt तो यहां से हम dx by dt याद कर सकते हैं dx by dt equal to 5 upon 10x minus x square upon 2 ये हमें वासूत्र मिल गया अब कौन से condition पर हमें बरतन में पानी की घहराई याद करनी है जब x equal to 2 cm हो तो हम लिखेंगे जब x equal to 2 cm है तब बरतन में पानी की घहराई इसमें वृद्धी अर्थाथ dx by dt at x equal to 2 cm तो इस value इस formula में हम x equal to 2 cm पुट कर देंगे तो मिल गएगा 5 upon 10 into 2 minus 2 का square upon 2 जब गया 5 upon 20 minus 2 that is 5 by 18 cm पर second तो यही है घहराई में वृद्धी की दर्थ जब x equal to 2 cm है उस इस्तिती में अगला प्रशन दिया गया है एक 40 मीटर लंबी सीड़ी का उपरी सीरा उर्धवाधर दिवार से लगा हुआ है जब निचला सीरा दिवार से 9 मीटर की दूरी पर है तो सीड़ी 5 मीटर प्रती से कंड़ी की दर से फिसलने लगती है उसका उपरी सीरा किस दर से नीचे आ रहा है तो इसके लिए हम एक rough sketch बनाएंगे और फिर तो यह मान करके चलते हैं कि यह चित्र कुछ इस प्रकार है जहां पर OA यह दीवार है और इसमें एक सीड़ी है OB और इसमें एक सीड़ी है AB और AB की जो लंबाई है यह 41 मीटर है अब हम यह मान करके चलते हैं कि OA का डिरेक्शन में हम Y फलन को ले रहे है और OB यह हमारा 9 मीटर है जब निचला सीरा 9 मीटर दूरी पर है उस इस्तिती पर हमें निकालना है तो जैसे जैसे O से B की बीच की दूरी बढ़ रही है अर्थात DA DX by DT हो जाएगा अर्थात X में परिवर्थन की दर T के सापेक्श और यह जो OA है इसकी दूरी लगातार कम होती जाएगी तो इसमें Y में T के सापेक्श परिवर्थन की दर यदि निकालना है तो हम लिखेंगे DY by DT तो इसे हल करते हैं तो हम यह लिखेंगे कि दिया है 41 मीटर लंबी सीढ़ी का उपरी सीरा A उर्थवाधर दिवार OA से लगा है उसका नीचला सीरा दिवार OA से B तक 9 मीटर दूरी है जैसा कि चितर में आपको दिखाई दे रहा है अब यह हम मानते हैं कि OB जो है यह X है और OA जो है Y है जब किसी समय T पर सीढ़ी AB का निचला सीरा B O से X मीटर की दूरी पर है तथा उसी समय T पर A O से Y दूरी पर इस्तित है तो यहाँ पर हम पाइथागोरस प्रमे का उपयोग करके लिख सकते हैं कि X स्क्वेर प्लस Y स्क्वेर इकवल टू 41 का स्क्वेर, माल लेते हैं कि समीकरण 1 है, देखिए O से B यह आधार हो गया O से A यह लंब हो गया और A से B कर्ण हो गया तो यह X स्क्वेर प्लस Y स्क्वेर इकवल टू 41 का स्क्वेर अब T के सापेक्ष आउकलन कर देंगे T के सापिक्ष दोनों पक्षों का आउकलन करेंगे दोनों पक्षों का आउकलन करने पर T के सापिक्ष करेंगे तो यह मिल जाएगा 2X DX by DT यह मिल जाएगा 2Y DY by DT और राइट एंट राइट में कॉंस्टेंट है तो यह हमें मिल जाएगा 0 दोनों पदों पर दो जो है यह उभैनिष्ट है तो x dx by dt plus y dy by dt equal to 0 माल लेते हैं कि यह समीकरण 2 है अब प्रश्ण में जो दिया गया था कि cd के एक सिरा है b यह o से दूर जा रहा है तो b को o से दूर जाने की दर तो o से b यहाँ पर x है तो x के साफ एक्ष x में t के साफ एक्ष क्या परिवर्दन हो रहा है तो dx by dt यह है 5 मीटर पर सिकंड यह रास्थी हमें दिया गया है अब यह जो dx by dt है इसे समीकरण 2 में रख देते हैं तो समीकरण 2 में मान रख देंगे मान रखने पर क्या मिल रहेगा x dx by dt यह है 5 plus y dy by dt equal to 0 अब ultimately हमें dy by dt चाहिए तो यह y dy by dt equal to minus 5x या फिर dy by dt equal to minus 5x upon y y दर multiply हुआ है दर जाकर के डिवाइड हो जाएगा तो मान के चलते हैं कि यह समीकरण 3 है अब इसमें एक इस्तिती दी गई है जब निचला सिरा दीवार से 9 मीटर की दूरी पर है अर्थात अब जो चीजे दी गई है उसे देखते हैं जब x equal to 9 मीटर है तब हम समीकरण 1 में देखते हैं समीकरण 1 x equal to 9 यहां पर रख देते हैं तो मिल दाएगा 9 का वर्ग धन y का वर्ग बराबर 41 का वर्ग तो यहां से मिल दाएगा y का वर्ग बराबर 41 का वर्ग रिण 9 का वर्ग अब इसे solve कर सकते हैं a plus b into a minus b से तो 41 plus 9 और 41 minus 9 तो 41 plus 9 करेंगे तो मिल दाएगा 50 और 41 minus 9 करेंगे तो मिल दाएगा 32 यह value हमें मिल रही है y square की so y की अगर value निकाल नहीं हो तो हमें मिल दाएगा plus minus 50 into 32 और इसे हम लिख सकते है 50 को लिखा जा सकते है 2 into 25 और इसको लिख सकते है 16 into 2 तो यह 2 का एक pair यह 5 का बरग है और यह 4 का बरग है तो मिल दाएगा plus minus 2 into 5 into 4 ultimately हमें मिल रहा है plus minus 40 यह है meter लेकिन y का मान हमीशा धनात्मक रहेगा रिनात्मक नहीं होगा क्योंकि cd जमीन के सतह से नीचे की और नहीं जा सकती है तो हम यहाप पर उसकी उपेक्षा करेंगे और लिखेंगे कि minus की उपेक्षा करने पर minus sign की जब उपेक्षा करेंगे तो हमें y equal to मिल जाएगा 40 meter मान लेते हैं कि यह समी करन 4 है cd के उपरी सिरा जो a है वो नीचे की और आ रहा है cd के उपरी सिरा a के नीचे आने की दर समी करन 3 जो है यह dy by dt यही है minus 5x upon y तो dy by dt dy by dt call to minus 5x upon y minus 5x की value 9 दिखे दिया हुए कि जब नीचे ला सिरा दीवार से 9 meter की दूरी पर है तो cd पांच मीटर पर 30 की दर से फिसलने लगती है और y की value आई है 40 तो ultimately इसको solve करने पर आपको मिल जाएगा minus 9 by 8 meter per second तो यहाँ पर रिंड चिन जो है इसका अर्थ है कि cd के उपरी सिरा a से नीचे आने की दर यह दिखा रहा है उपर से नीचे आ रहा है तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं dy by dt equal to 9 by 8 meter per second और यही हमें ग्यात करने कले कहा गया था प्रश्न दिया गया है कि एक आदमी जो दो मीटर उचा है एक 6 मीटर उचे बिजली के खंबे से 5 मीटर प्रती घंटे की दर से दूद हटता है वह दर ग्यात कीजिए जिससे बिजली के खंबे की चाया बढ़ती है तो पहले हम एक स्केच रफ स्केच बना लेते हैं और जैसा कि आप चितर में देख पा रहे हैं कि AB एक खंबा है और PQ यह आदमी है तथा इसकी जो चाया होगी यह QC है खंबे की उचाई 6 मीटर है तो हम लिखेंगे AB इक्वाल टू 6 मीटर आदमी की उचाई 2 मीटर है तो लिखेंगे PQ इक्वाल टू 2 मीटर और QC इक्वाल टू X यह हम मान करके चलते हैं और हम यह मानते हैं कि T समय पर आदमी की बिजली के खंबे से दूरी जो है यह BQ है यह Y है तब DY by DT तब Y में परिवर्तन की दर T के सापिक्ष यह क्या दिया हुआ है 5 मीटर प्रतिघंटा की दर से दूरी से हट रहा है अर्थाद DY by DT बराबर 5 मीटर प्रतिघंटा वह दर है जिस पर आदमी बिजली के खंबे से दूर हट रहा है और हम इस समय पर लिख सकते हैं X अपॉन टू तो ट्रेंगल है P Q C तरिभुज P Q C में आधार है Q C तो Q C अपॉन टू और P Q है लंब इसी प्रकार तरिभुज ABC की बात करें तो इसके लिए आधार है X प्लस Y और इसके लिए लंब है AB अर्थाथ 6 cm अब इसे सरल करते हैं और X और Y के बीच में संबंध को प्राप्त करते हैं तो ये दो एकम दो दो तियाच है यहाँ पर आजागा 3 और 3 का गुना इससे करेंगे मिल जाएगा 3X बराबर X धन Y इसको लेप्ट साइड में ले आएंगे तो मिल जाएगा 2X इक्वल टू Y या फिर X इक्वल टू Y बाई 2 हमें ग्याद करना है DX बाई DT तो DX बाई DT इक्वल टू DT और ये Y बाई 2 1 बाई 2 कॉंस्टेंट है तो हमको निकालना है DY बाई DT और DY बाई DT जो दिया है यह 5 है तो हमें मिल जाएगा 1 बाई 2 इंटू 5 as DY बाई DT ये दिया गया है 5 मीटर पती घंटा तो यहां से हमें मिल रहा है DX बाई DT इक्वल टू 5 बाई 2 5 बाई 2 मीटर प्रती अवर घंटे की दर से बढ़ रही है यही हमें ग्यात का निकली दिया गया था अगला प्रश्न दिया गया है कि उल्टे संकवा कार बरतन के आधार की तरिज्या 6 सेंटी मीटर है तथा उंचाई 12 सेंटी मीटर है इसमें 11 घंट सेंटी मीटर प्रती सेकंड की दर से पानी डाला जा रहा है जब गहराई 4.2 सेंटी मीटर हो तो पानी का इस्तर किस दर से उंचा उठेगा यह हमें ग्यात करना है तो जैसा कि आप चितर में देख पा रहे हैं कि हमने एक उल्टे सांकवाकार बरतन का चितर बनाया है जिसकी आधार की जो त्रिज्जा है यह 6 सेंटी मीटर है और इसकी जो उंचाई है complete height यह 12 सेंटी मीटर है तो इस चितर के अनुसार हम यह लिख सकते हैं कि वृत्य की त्रिज्जा और उंचाई का अनुपात R और 12 तो यहां से आपको R by H equal to मिल रहा है 1 by 2 या फिर R equal to H by 2 माल लेते हैं कि यह समी करण 1 है अब T समय पर संकू में पानी के तल की त्रिज्जा R तथा उंचाई H है T समय में जब पानी उसे कुछ भर जाता है तो वहां पर जो तल बन रहा है पानी के जारा उसकी त्रिज्जा R है और इसकी जो उंचाई है यह H है तो इसलिए इसका जो आयतन है इसे हम लिखेंगे समय T में पानी का आयतन और संकू का आयतन आपको पता है 1 by 3 pi R square H जहां पर R त्रिज्जा है और H उंचाई है तो इसे हम लिख सकते हैं 1 by 3 pi और R के स्थान पर H by 2 रख देंगे तो मिल जाएगा H by 2 का square और फिर H और solve करने पर मिल जाएगा एक बटे 12 pi H cube माल लेते हैं कि यह समी करण 2 है समी करण 2 का दोनों पक्षों में T के साफिक्ष आउकलन करेंगे तो हमें मिल जाएगा dv by dt 1 by 12 तो constant है तो यह मिल जाएगा 3 into pi into H square और dh by dt solve करने पर आपको ultimately मिल जाएगा pi by 4 तीन एकम 3 तीन चुक 12 और यह pi और फिर H square और फिर dh by dt माल लेते हैं कि यह समी करण 3 है अब प्रश्ण में दिया गया है अब प्रश्ण में दिया गया है कि जब H equal to 4.2 cm हो तो dv by dt यह दिया हुआ है इसमें 11 cm पर सेकंड की दर से पानी डाला जा रहा है तो dv by dt equal to मिल जाएगा 11 cm प्रती सेकंड की दर से पानी डाला जा रहा है तो समी करण 3 से हम लिख सकते हैं dv by dt equal to π by 4 H के स्थान पर हम रिखेंगे 4.2 का स्क्वार और dh by dt तो इसे हम dh by dt रहने देते हैं dv by dt यह 11 दिया हुआ है तो यहाँ पर 11 रख देते हैं 11 बराबर πाई बटे 4 और यह 4.2 का वर्ग और यहाँ से dh by dt तो यहाँ से हम dh by dt कैलकुलेट कर सकते हैं यह मिल दाएगा 11 गुणा 4 यह 11 है 4 इदर भाग इदर गुणा हो जाएगा और 4.2 गुणा 4.2 4.2 का यहाँ पर गुणा में है इस तरफ यह भाग में आ जाएगा और पाई तो पाई के वेल्यू हम 22 बटे 7 यह रख देते हैं 22 बटे 7 है तो यह 7 बटे 22 हो जाएगा धर जाकर के यह 7 बटे अब इसे जब आप सॉल करेंगे तो आपको एंसर मिलेगा 50 बाई 63 और इसको और सॉल करेंगे तो आपको मिल दाएगा 0.793 या फिर अप्रोक्सिमेटली वेल्यू हम लिख सकते हैं 0.8 सेंटीमीटर पर सेकेंड यह पानी की स्तर है तो जब पानी की गहराई 4.2 सेंटीमीटर है तब पानी का स्तर किस दर से बढ़ेगा तो यह 0.8 सेंटीमीटर परती सेकंड की दर से बढ़ेगा और यही हमें ग्यातकर निकले दिया गया था एक वायू सेना का जाहाज सौ किलोमेटर प्रती घंटे की दर से उर्धवा धर्तह उपर की और चड़ रहा है यदि प्रित्वी की तरिज्या आर किलोमेटर है तब इसके उड़ना सुरू करने के तीन मिनट बाद जहाज से दिखाई देने वाले प्रित्वी का छेत्रफल किस दर से बढ़ रहा है यह ग्याद करना है और दिखाई देने वाला छेत्रफल दिया हुआ है capital A equal to 2 pi r square h upon r plus h जहां h जहाज से प्रित्वी की दूरी है तो यहाँ पर बात की जा रही है कि एक जहाद जो है वो उर्धवा धर्तह सौ किलो मिटर प्रती घंटे की दर से उर्धवा धर्तह उपर की ओर चड़ रहा है तो इसलिए हम प्रस्ट में दिया गया है कि तीन मिनट बाद तो तीन मिनट बाद जहाज की उचाई निकालनी हो तो इसकी स्पीड है सौ किलो मिटर प्रती घंटा यह और कितने मिनट बाद तीन मिनट बाद तो इसे solve करने पर आएगा 5 km तो इसकी जहाज की उचाई अब प्रश्ण में ही दिया गया हिंट में कि दिखाई देने वाला छेत्रफल दिखाई देने वाला पृत्वी का छेत्रफल यह दिया हुआ है a equal to 2 pi r square h upon r plus h माल लेते हैं कि यह समीकरण 1 है जहाँ h जहाज से प्रिथ्वी की मुचाई है अब समीकरण 1 का t के साफ एक्ष आउकलन करेंगे तो हमें मिल जाएगा d a y d t 2 pi r square यह तो constant है अब d by dt h upon r plus h दो फलनों का भाग फल है और उसका हमें आउकलन करना है तो यह है 2 pi r square दखिए h और t का direct correlation हमें नहीं दिया गया है लेकिन हम इसे इस प्रकार लिख सकते हैं d by dh of h by r plus h और dh by dt यहाँ पर हमने dh multiply किया और dh divide किया तो अब इस फलन को हम आगे सरल कर सकते हैं तो dh by dh यह मिल दाएगा 1 फिर minus अंस और फिर हर का उकलन तो d by dh of r plus h और यह dh by dt यहाँ से आगे सरल करते हैं 2 by r square यह है r plus h h के respect में r जो है यह constant है तो इस तरीके से यहाँ पर यह r plus h minus h और इसकी value हो जाएगी 1 into 1 और फिर यह अपन r plus h का square फिर यह dh by dt तो यह h into 1 h plus h minus h cancel हो जाएगा 2 pi r square और फिर यह r अपन r plus h का square और dh by dt अल्टिमेंटली जब इसको solve करेंगे तो आपको मिल जाएगा 2 pi r cube अपन r plus h का cube into dh by dt तो 2 pi r cube अपन यह r square है actually r plus h का square है यह square तो यह r plus h का square dh by dt यह है 100 क्योंकि जाहाज की पृत्वी से दूरी बढ़ने की दर यह क्या दिया हुआ है 100 km प्रतिगंटा तो इस वज़ा से यह dh by dt जो होगा यह हम लिखेंगे 100 km प्रतिगंटा यह हमने यहाँ पर 100 पूट कर दिया अब इसको solve करने पर हमें मिल दाएगा d a by dt d a by dt इक्वाल टू 2 से 100 का मल्टिप्लाइ करेंगे तो 200 पाई और यह r क्यूब अपॉन r प्लस h का स्क्वेर यह है km पर अवर अब प्रत्शन में क्या दिया है कि 3 मिनट बाद 3 मिनट बाद की स्थिति है तो हम लिखेंगे 3 मिनट बाद जब h इक्वाल टू 5 किलोमेटर है यह हमने कल्कुलेट किया है h इक्वाल टू 5 किलोमेटर दिखाई देने वाले 6 त्रफल k बढ़ने की दर यह ही d a by dt कहां पर h इक्वाल टू 5 पर तो वैलिपूट कर देंगे 200 πाई r क्यूब अपॉन r प्लस 5 का स्क्वार और यह है किलोमेटर स्क्वार प्रति आवर और यही वा उत्तर है जो की हमें ग्यात करने के लिए दिया गया था वर्धमान फलन या फिर increasing function तो चित्र में आप कुछ इस प्रकार देख सकते हैं कि y equal to f of x एक फलन है और इस graph में x के सापिक्ष y का जो मान है जैसे x का मान बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे y का मान भी बढ़ता जा रहा है तो आप यह देख पा रहे हैं कि graph जो है हमेशा उपर की और बढ़ रहा है किसी भी बिंदू पर ना तो यह नीचे की और गया या ना ही यह constant है या अचर है हमेशा इसका मान जो है क्रमसा बढ़ते गया है तो इस प्रकार का जो फलन है इसे हम वर्धमान फलन कहते हैं तो जैसा कि आप चित्र में देख पा रहे हैं कि X और Y अक्ष के बीच में हमारा एक फलन दिया गया है और यह जो वक्र है Y इकॉल टू F आफ एक्स वहाँ पर हमने X अक्ष में चार अलग अलग बिंदू दे रखे हैं A, B, C और D तो देखे कि A और B के बीच में जो फलन का मान है वह निरंतर बढ़ रहा है उसी प्रकार C से D के बीच में भी फलन का मान निरंतर बढ़ रहा है लेकिन B से C के बीच में जो फलन है वह पहले अपने उच्च मानों को प्राप्त कर रहा है फिर नीचे की और भी जा रहा है तो इस प्रकार A से B के अंतराल में जो फलन है यह वस्तुता वर्धमान है और C से D अंतराल के बीच में भी यह फलन जो है वस्तुता वर्धमान है और पूरे अंतराल में A से लेकर के D के बीच में फलन वर्धमान है वर्धमान फलन या increasing functions एक फलन f of x वर्धमान कहलाता है यदि अंतराल आई में x के बढ़ते मानों के संगत इसका मान बढ़ते हुए हो जिसमें f of x परिभासित हो और f of x का मान कभी भी नहीं घटता है अर्थात हम लिख सकते हैं x1 is less than x2 that implies f of x1 is less than or equal to f of x2 for all x1 x2 belongs to i अर्थात x1 और x2 जो हैं वो interval i के कोई एक elements है फलन f of x अंतराल i में वस्तुतह वर्धमान फलन कहलाता है यदि x के बढ़ते मानों के संगत f of x भी बढ़ते हुए हो वस्तुतह वर्धमान फलन को हम strictly increasing function भी कहते हैं अर्थात x1 is less than x2 है तो यह imply करेगा f of x1 is less than f of x2 for all x1 x2 belongs to capital i तो जैसे कि आप graph में देख पा रहे हैं कि x और y दो अक्ष हैं और यहां पर एक कर्व बना हुआ है कर्व पर 4 बिंदू a, b, c, d करमसा इस प्रकार लिया गया है और यह function y equal to f of x है a से यदि हम x अक्ष पर लंब खीचते हैं तो small a बिंदू है उसी प्रकार b से small b, c से small c और d से small d वस्तुतह वर्धमान फलन खुले अंतराल में हमेशा उस अंतराल में वर्धमान होता है खुले अंतराल में वर्धमान फलन उस अंतराल में वस्तुतह वर्धमान फलन नहीं हो सकता है तो चित्र में आप देख सकते हैं कि अंतराल A, D में फलन Y equal to F of X जो है यह वर्धमान है किन्तु यह A से D में वस्तुता वर्धमान नहीं है यह A से B में और C से D में वस्तुता वर्धमान फलन है अर्थात A से B तक फलन का जो मान है यह बढ़ता जा रहा है उसी प्रकार C से D तक फलन का मान करमसा बढ़ता जा रहा है तो इस इंटर्वल में या फिर इस अंतराल में फलन जो है यह वस्तुता वर्धमान है जामिती रूप से वस्तुता वर्धमान फलन का अर्थ है कि हम ओपन इंटर्वल A B में वक्र के अनुदिस बाएं से दाएं जाते हैं तो वक्र उपर की ओर बढ़ता है जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं इस स्थिती में X का विचलन कैपिटल आर और F of X के संगत विचलन F of X plus H minus F of X का चिन एक समान होता है अर्थ हाथ वे या तो धनात्मक या तो रनात्मक होंगे तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं F dash of X equal to limit H tends to 0 F of X plus H minus F of X upon H यह हमेशा धनात्मक होता है विलोम तह यदि F dash of X धनात्मक है तब H के चोटे मान के लिए भी F of X plus H minus F of X तथा H के चिन समान होते हैं अर्थ हाथ यदि H is greater than 0 तब X plus H is greater than X मिलेगा तब X plus H is greater than X मिलेगा तो इससे हमें मिल जाएगा अगर दोनों पक्षों में हम फलन लगा दें तो F of X plus H is greater than F of X तथा H is less than 0 होगी तब X plus H is less than X इससे यह स्पस्ट है कि F of X, X का वर्धमान फलन है दूसरे रूप में चितर से यह स्पस्ट है कि A, B हरासमान फलन या फिर decreasing function आप graph को देख करके यह समझ सकते हैं कि कौन सा फलन वर्धमान है और कौन सा फलन हरासमान है X और Y X के बीच में यदि हमको यह graph लें या एक फलन लें Y equal to F of X यदि graph के मान में निरंतर कमी होती जा रही है या फिर वो नीचे की और बढ़ता जा रहा है तो ऐसे फलन को हम रासमान फलन कहते हैं चितर में आप देख सकते हैं कि Y equal to F of X एक फलन है और X अक्ष पर हमने चार बिंदू लें रखे हैं A, B, C और D उसी के सापिक्ष Y वक्र पर capital A, capital B, capital C और capital D करमस बिंदू है तो देखिए कि A से B तक जो है वक्र कमान निरंतर नीचे की और आ रहा है उसी प्रकार C से D अंतराल में भी फलन निम्नमानों को प्राप्त कर रहा है तो इस प्रकार A से B में और C से D में यह जो फलन है यह वस्तुता रासमान है लेकिन यदि पूरे अंतराल की बात की जाए A से D की बात की जाए तो जो फलन है यह रासमान है रासमान फुलन या decreasing function एक फुलन f of x रासमान फुलन कहलाता है यदि अंतराल i में x के बढ़ते मान के संगत जो की परिभासित हो y का मान कभी भी बढ़ते हुए नहीं होता है अर्थाथ x1 is less than x2 that implies f of x1 is greater than or equal to f of x2 for all x1 x2 belongs to i अर्थाथ x1 का मान x2 के मान से छोटा है और जब इसे function में apply करते हैं तो f of x1 का जो मान होता है या बढ़ा हो जाता है या बराबर होता है f of x2 के जहांपर x1 और x2 अंतराल के अवयो हैं फलन f of x अंतराल i में वस्तुता हरास मान कहलाता है यदि x के बढ़ते मान के संगत f of x का मान हमेशा घटते हुए होता है वस्तुता हरास मान को हम strictly decreasing function भी कहते हैं अर्थाथ उस अंतराल में फलन का मान हमेशा घटते हुए दिखाई देगा तो इसे mathematically हम लिख सकते हैं x1 is less than x2 that implies f of x1 is greater than f of x2 वस्तुता हरास मान फलन खुले अंतराल में हमेशा उस अंतराल में घटते हुए होता है खुले अंतराल में रास मान फलन उस अंतराल में वस्तुता हरास मान फलन नहीं हो सकता तो जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं कि open interval a से d में जो फलन है y equal to f of x यह रास मान फलन है किन्तु a से d जो open interval है इसमें वस्तुता हरास मान नहीं है क्योंकि b से c interval के बीच में function जो है यह increase कर रहा है किन्तु a open interval a d में वस्तुता हरास मान नहीं है यह open interval a b और open interval c d में वस्तुता हरास मान है अर्थात open interval a से b में देखिए फलन का मान नीचे गिरता हुआ है उसी प्रकार c से d में भी फलन का जो मान है वो करमसा गिरता हुआ आपको दिखाई दे रहा है तो ज्यामिती रूप में वस्तुता रास मान फलन का अर्थ यह है कि open interval a b में वक्र के अनुदिस बाएं से दाएं जाते हैं तो वक्र गिरता है इस स्थिती में x का विचलन h के संगत f of x का विचलन f of x plus h minus f of x का चिन्ह विपरीत होता है इस प्रकार है कि f dash of x equal to limit h tends to 0 f of x plus h minus f of x upon h हमेशा रनात्मक होता है विलोमतह यदि f dash of x रनात्मक है तब हम सरप्रथम यह सिद्ध करेंगे कि f of x x का रासमान फलन है दूसरे तरीके से हम यह देख सकते हैं या चितर से इस पस्ट है कि अंतराल a से b में फलन जो है यह रासमान है तब वक्र y equal to f of x के किसी बिंदू पर खीची गई इस परसरेखा x की धन दिशा के साथ अधिक कोन बनाती है तो इस परकार हम लिख सकते हैं 10theta is less than 0 that implies dy by dx is less than 0 that implies f dash of x is less than 0 for all x belongs to open intervals a b तो इस से कुछ conclusions निकल करके बाहर आते हैं जो की कुछ इस परकार है एक फलन f of x अंतराल या open interval a b में एक दिश्ट कहलाता है यदि या तो वर्धमान हो या तो फ्रासमान हो एक फलन f of x बिंदू x0 पर वर्धमान कहलाता है यदि अंतराल open interval x0 माइनस h to x0 प्लस h में x0 इस परकार है कि f of x open interval x0 माइनस h to x0 प्लस h में वर्धमान है और यही बात रासमान के लिए भी है कि यदि x0 रासमान है तो इस interval में x का मान भी रासमान होगा एक फलन f of x closed interval a b पर वर्धमान कहलाता है यदि यह open interval a b पर वर्धमान है और यह x equal to a और x equal to b पर भी वर्धमान हो इसी प्रकार यदि एक फलन f of x closed interval a b पर रासमान कहलाता है यदि open interval a b पर रासमान है और यह x equal to a और x equal to b पर भी रासमान हो फलन f of x के लिए x equal to x 0 के मान को क्रांतिक मान कहते हैं या critical value कहते हैं यदि या तो f dash of x equal to 0 या f dash of x विद्यमान नहीं है बिंदू closed interval x 0 f of x 0 वक्र y equal to f of x की क्रांतिक बिंदू कहलाती है तो अब अंतराल में फलन की प्रकृति या प्रवृति के बारें बात करते हैं यदि interval i में f dash x का मान greater than or equal to 0 होता है तब फलन f of x उस अंतराल में वर्धमान होता है और जब f dash x का मान greater than 0 होता है तो हम कहते हैं कि फलन उस अंतराल में वस्तुत वर्धमान है इसी प्रकार यदि F-X का मान उस अंतराल में लेस देनार इक्वल टू जीरो है तो हम यह कहते हैं कि फलन जो है विया हरास मान है और F-X उस अंतराल में यदि लेस देनार जीरो है तब हम यह कहते हैं कि F-X उस अंतराल में वस्तुता हरास मान है और यदि इस्सिति मिलती है f dash of x equal to 0 तब फलन जो होता है यह एक अचर फलन होता है प्रश्ण दिया गया है कि वे अंतराल ग्याद कीजिए जिन में फलन वर्धमान या हरासमान है तो इसमें पहला प्रश्ण दिया गया है 6x square minus 2x plus 1 तो जैसे कि आप जानते हैं कि थोड़ा देर पहले हम लोगों ने देखा था कि फलन किस अंतराल में वर्धमान है और किस फलन में रासमान है यह घ्याद करने की क्रियाविधि हमने देखी थी तो इस प्रकार जो फलन दिया गया है इसे हम पहले f of x मानते है माना कि ये फलन f of x equal to 6x square minus 2x plus 1 है अब इस फलन का आउकला जियाद करते हैं अर्थात f dash x दोनों पक्षों का आउकलान करेंगे तो ये मिल दाएगा 12x minus 2 अब फलन जो है f of x के वर्धमान होने के लिए condition ये है कि f dash x का जो मान है ये 0 से बड़ा होना चाहिए और f dash x का मान है 12x minus 2 that is greater than 0 अब इसको आगे solve करेंगे तो मिल जाएगा देखें ये 12x is greater than 2 और solve करेंगे तो मिल जाएगा x is greater than 2 upon 12 that implies x is greater than 1 by that implies x is greater than 1 by 6 तो इस अंतराल की बात करें जब x का मान एक बटे 6 से बड़ा है तो इस प्रकार हम यह लिखेंगे कि फलन f of x जो है यह अंतराल 1 by 6 to infinity इस अंतराल में वर्धमान है तो यहाँ पर यह condition आ रही है वो यह कि x के ऐसे मान जो की एक बटे 6 से बड़े हो बराबर का चिनेहा पर नहीं लगा है इस वज़े से यह open interval होगा open interval 1 by 6 to infinity तो इस अंतराल में यह दिया गया फलन है जो की वर्धमान होगा अब बात करते हैं कि पुनह फलन f of x के रासमान होने के लिए f dash of x is less than 0 यह वाली condition आती है अगें यहाँ पर यह वाली condition है greater than, अब less than के लिए हम solve करेंगे तो 12x minus 2 is less than 0 तो ultimately जब solve करेंगे तो आपको मिल जाएगा x is less than 1 by 6 यहाँ पर greater than 6 आया था 1 by 6 आया था तो यहाँ पर x is less than 1 by 6 आयागा अर्धात x के ऐसे मान जो की 1 बटे 6 से छोटे हैं तो इसका मतलब यह कि अंतराल जो होगा वो minus infinity to 1 by 6 होगा तो इस परकार हम लिखेंगे कि फलन f of x अंतराल minus infinity to 1 by 6 में हरासमान है या फिर हरासमान फलन है तो यह अंतराल हमें मिल गया तो हमें यह अंतराल मिल गया 1 by 6 to infinity इसमें फलन जो है यह वर्धमान है या incremental है और minus infinity to 1 by 6 इसमें रासमान है या फिर decremental है